Delhi police constable vacancy का आप ऑनलाइन form Kaise bhare सकते हैं, आज की video में कंप्लीट डिटेल में बताने वाला हूं। ये फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। वेबसाइट का लिंक video डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है, इसे आप ओपन करके देख सकते हैं। जैसे अगर आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप चेक कर पाएंगे कि तीस नौ दो हज़ार तेईस यहाँ पर इस वैकेंसी की लास्ट डेट है और यहाँ पर एक तारीख से फॉर्म शुरू हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो आप चेक कर पाएंगे कि किस कास्ट कैटेगरी के लिए कितने पोस्ट यहाँ पर रखी गई है, तो वो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि जो एज क्राइटेरिया है वो अठारह से पच्चीस वर्ष यहाँ पर रखा गया है और एज जो है एक सात दो हज़ार तेईस को काउंट होगी। इसी के साथ अलग अलग कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर छूट भी मिल जाती है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे सात नंबर पॉइंट में, यहाँ पर आपको पता चलेगा कि टेन प्लस टू वैकेंसी है। अगर आपने बारहवीं पास कर रखी है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। इसी के साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में कन्फ्यूजन है कि लाइसेंस कौन सा मांगा गया है ड्राइवर पोस्ट के लिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट लाइसेंस मांगा गया है, एल एम वी यानी लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस मांगा गया है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं form fill up की। फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। अगर आपने पहले कभी आज तक एसएससी का फॉर्म नहीं भरा है तो यहाँ पर आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। आपके पास आधार कार्ड है या नहीं तो वो यहाँ पर बताएंगे, यस करेंगे और दो बार यहाँ पर आधार नंबर आप दर्ज करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। यहाँ पर आप नाम बताएंगे अपना दो बार जो दसवीं की मार्कशीट में है, उसके बाद पिता का नाम लिखेंगे, माता का नाम लिखेंगे, उसके बाद जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दसवीं में कौन सा बोर्ड था, कौन से बोर्ड से आपने पास किया, राजस्थान बोर्ड से किया तो वो सेलेक्ट कर लीजिए। दोबारा से यहाँ पर वही बोर्ड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर दसवीं के रोल नंबर दर्ज करने हैं दो बार, और कौन से साल में आपने टेंथ क्लास पास की है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर पासिंग ईयर दोबारा से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका जेंडर क्या है वो यहाँ पर आप बता देंगे। उसके बाद आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, कहाँ तक आप पढ़े हो तो वो यहाँ पर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, डिग्री वगैरह जो भी है वो बता दीजिए। मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे, ईमेल आईडी दर्ज करेंगे। उसके बाद आपका स्टेट कौन सा है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए स्टेट सेलेक्ट करके सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एडिशनल डिटेल भरनी है जिसमें आपकी कास्ट कैटेगरी कौन सी है, आप विकलांग कैंडिडेट तो नहीं है, इसी के साथ आपका एड्रेस आएगा। उसके बाद सेव कर देंगे। सेव करने के बाद फाइनल डिक्लेरेशन आएगा जिसमें आपको ओटीपी देना होगा, ओटीपी देंगे और पासवर्ड सेट करेंगे और यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। बाकी स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इस पर ऑलरेडी video बना हुआ है, आप चाहें तो देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको जो मिलते हैं वो और जो आप पासवर्ड सेट करते हैं वो दर्ज करेंगे, कैप्चा कोड दर्ज करके यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हैं, जो कि बहुत ही सरल सा प्रोसेस है। लेकिन अगर आपने पहले कभी रजिस्ट्रेशन किया था, पुराना कोई फॉर्म भरा था पहले के टाइम में और अभी आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड याद नहीं है, वो फॉर्म भी आपके पास नहीं है, तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप पता कर सकते हैं। आप अपना स्टेट चुनेंगे तो यहाँ पर हम राजस्थान सेलेक्ट कर लेते हैं। ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर उस टाइम का जो भी याद है वो यहाँ पर आप दर्ज कर दीजिए। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों पे ओटीपी आएगा। ओटीपी देंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल जाएंगे और आप अपने हिसाब से पासवर्ड भी सेट कर पाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर आप यूजर आईडी और पासवर्ड निकाल सकते हैं, वो सेट कर सकते हैं। उसके बाद कैप्चा कोड दर्ज करके आप लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपकी वैकेंसी आ जाती है तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको ये दिल्ली पुलिस वैकेंसी मिल जाएगी, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट डेट यहाँ पर क्या रखी गई है। इसी के साथ यहाँ पर आपको इसमें करेक्शन के लिए भी अलग से टाइम दिया जाएगा, जिसकी आपको ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। तो उसके बाद अप्लाई करना है तो अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने ज़्यादातर डिटेल ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन से आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या आप दिल्ली पुलिस डिपार्टमेंट के कर्मचारी है, तो यहाँ पर अगर आप है तो यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आपको नो करना है। तो यहाँ पर हम नो कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप सन या डॉटर है रिटायर्ड किसी कर्मचारी के मल्टीटास्किंग स्टाफ या दिल्ली पुलिस के, तो वो यहाँ पर आप यस या नो बता सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर नो कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप आपने रिप्रेजेंट किया स्टेट को नेशनल लेवल पे या फिर इंटरनेशनल लेवल पे कंट्री को, तो वो यस कर सकते हैं, नहीं तो आपको नो करना है। उसके बाद आपका एग्ज़ाम सेंटर कौन सा होना चाहिए, कौन सी आपकी प्रेफरेंस है, तो पहली चॉइस आप अपनी यहाँ पर भरेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर अपना जिला सेलेक्ट कर लेते हैं, बीकानेर। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर आपका जो भी नज़दीकी एग्जाम सेंटर हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। दूसरी चॉइस कौन सी है तो वो भर दीजिए और तीसरी चॉइस आप अपने अकॉर्डिंग भर सकते हैं। अब अगर आप एक सर्विसमैन है तो यहाँ पर यस करेंगे, डेट ऑफ ज्वाइन और रिटायरमेंट की डेट बताएंगे, नहीं तो नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर पूछा जा रहा है आपको एज में छूट चाहिए या नहीं, अगर चाहिए तो आपको यस करना है और कौन सी कैटेगरी से चाहिए, अगर आप S C S T O B C वगैरह से हो तो यहाँ पर आपको वो ऑप्शन दिखाई देंगे, नहीं तो नो करेंगे। अगर आप एन सी सी कैंडिडेट हो, एन सी सी सर्टिफिकेट है आपके पास, तो यहाँ पर आप यस करेंगे और कौन सा है वो यहाँ पर ए बी सी जो भी है वो यहाँ पर आप दो बार बता दीजिए, नहीं है तो नो करेंगे। अब यहाँ पर आपसे आगे पूछा जा रहा है डू you possess degree या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा जो अवॉर्डेड बाई होना चाहिए राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी यानी आर आर यू की तरफ से, अगर है तो यहाँ पर आप यस करेंगे, नहीं तो आप नो कर देंगे। उसके बाद आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, आपने सबसे बड़ा कोर्स कौन सा कर रखा है हाईएस्ट, तो वो यहाँ पर आप एम ए ग्रेजुएशन ट्वेल्थ जो भी है वो यहाँ पर आप बता सकते हैं। उसके बाद ये वैकेंसी ट्वेल्थ लेवल पर है तो ट्वेल्थ यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर उसके समकक्ष कोई भी कोर्स है तो दूसरा सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमारा ट्वेल्थ है तो हम ट्वेल्थ सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है, बारहवीं में कौन सा बोर्ड था, तो यहाँ पर हमारा राजस्थान बोर्ड था तो हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं, बाकी आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर रोल नंबर दर्ज करेंगे। उसके बाद सब्जेक्ट, तीनों सब्जेक्ट जो ऑप्शनल होते हैं आप अपने हिसाब से लेते हैं, जैसे आर्ट में हिंदी साहित्य, जियोग्राफी, पॉलिटिकल वगैरह वगैरह, तो वो आप अपने हिसाब से भरेंगे। पासिंग ईयर सेलेक्ट करेंगे, आपके परसेंटेज क्या थे ट्वेल्थ में वो यहाँ पर बताएंगे। उसके बाद एड्रेस वगैरह यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुका है जो कि रजिस्ट्रेशन से। उसके बाद यहाँ पर फोटो अपलोड करना है जो बीस के बी से कम नहीं होना चाहिए साइज और पचास के बी से उसका साइज ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जेपीजी और जेपीजी दोनों फॉर्मेट में आप यहाँ पर फोटो अपलोड कर सकते हैं। तो इसी के साथ यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि एक जून 2023 के बाद का फ़ोटो होना चाहिए, नया फ़ोटो चाहिए आपको, तो वो फ़ोटो अपलोड करना है। सिग्नेचर अपलोड करना है, दस के बी से साइज़ कम नहीं होना चाहिए, बीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और उसी फॉर्मेट में आप अपलोड कर सकते हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में सवाल होगा कि फ़ोटो पर डेट मेंशन करनी है या नहीं, फ़ोटो पर नाम वगैरह मेंशन करना है या नहीं। तो यहाँ पर आप देखेंगे नोटिफिकेशन में आप तीस नंबर अड़तीस नंबर पेज पर देखेंगे तो यहाँ पर बताया है कि फ़ोटो क्लियर होना चाहिए, कोई भी डेट वगैरह मेंशन करने की जरूरत नहीं है। तो फोटो और सिग्नेचर हमने अपलोड कर दिए हैं। उसके बाद यहाँ पर चेकबॉक्स पे क्लिक करना है, ये कैप्चा कोड यहाँ पर दर्ज करना है और प्रीव्यू पे क्लिक करना है।
यहाँ पर अगर आपने सारी डिटेल सही से भरी है तो आपका प्रीव्यू आ जाएगा, चेक कर लीजिए, सारी डिटेल सही है तो आप सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सुधार नहीं कर पाएंगे तो आपको ओके कर देना है। अब यहाँ पर अगर कोई फीमेल कैंडिडेट है या फिर एस सी एस टी से है तो कोई फीस नहीं लगेगी, डायरेक्ट आप प्रिंट आउट ले लेंगे। या फिर जनरल है, ओबीसी है तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं प्रिंट आउट, लेकिन ये फाइनल सबमिट नहीं हुआ है, आपको इसके लिए पेमेंट करना होगा। अगर आप ओबीसी या फिर जनरल कैंडिडेट है तो यस करेंगे पेमेंट करने के लिए। यहाँ पर आपको ऑनलाइन वाला मोड सेलेक्ट कर लेना है पेमेंट के लिए, और सबसे सरल तरीका बताने वाला हूँ तो ध्यान से देख लीजिए। ऑनलाइन वाला मोड यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं पेमेंट के लिए, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप चाहें तो यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं जो कि सबसे सरल तरीका है। एसबीआई के एटीएम कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, अदर बैंक के एटीएम कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, SBI net banking, other bank की नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, इवन यहाँ पर क्रेडिट कार्ड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो यूपीआई वाला ऑप्शन हम चुनते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाता है जो कि सबसे सरल तरीका है। तो यहाँ पर आपका क्यूआर कोड आ जाता है। तो यहाँ पर आप किसी भी एप्लीकेशन से फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम से इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे और यहाँ पर पेमेंट कर देंगे। हमने जैसे ही पेमेंट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनल प्रिंट आउट आ चुका है। इस प्रिंट आउट को आप अपने पास सेव करके रख सकते हैं। दोबारा से आप चाहें तो यहाँ से प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। अगर आपने पेमेंट नहीं किया तो यहाँ से कर सकते हैं, एप्लीकेशन का स्टेटस देख सकते हैं। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है ये फॉर्म भरने का। उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करके जरूर बताइए, हमारी मेहनत के लिए लाइक करिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपको सबसे पहले मिले। इसी के साथ अगर आपके मन में और कोई कन्फ्यूजन रह गया है, अगर आप और कुछ भी जानना चाहते हैं इस फॉर्म से रिलेटेड या फिर और कुछ भी, तो आप बेझिझक कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चलिए।